हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप APS का settlement अपने बैंक में कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि जो भी आप आधार कार्ड से पैसा निकालते हैं, आधार विड्रॉ करते हैं Rnfi में, तो उसका जो पैसा है वो अपने बैंक में कैसे आप ले सकते हैं, अपने बैंक में कैसे उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन को भी दबा दे, ताकि जब भी हम और ऐसी वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि Rnfi का APS settlement आप दो तरीक़ों से कर सकते हैं, एक तो पोर्टल से, एक ऐप से। तो मैं आपको ऐप में जाके दिखाऊंगा कि आप कैसे इसका settlement जो है अपने बैंक में कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने ऐप में आ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ऐप ओपन हो चुका है। यहाँ पे हम साइड में ऊपर जो वॉलेट का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे APS में जो है 4218 रुपया है। इसको हम अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं settlement का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ये आपका लोडिंग होगा। जब दोस्तों आप इसको फर्स्ट बार लॉगिन करेंगे, जब इसको आप इसको फर्स्ट बार ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको बैंक डिटेल भरने को आएगा। और मैं आपको बता दूं कि दोस्तों अगर आप 50,000 से नीचे का अगर settlement करते हैं तो उस पर आपको 10 रुपये देना होगा। अगर आप 50,001 से लेकर 2 लाख का settlement करते हैं तो वहाँ पे आपको 25 रुपये देना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम यहाँ पे एक बैंक को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना जो भी बैंक है वो आपको ऐड कर देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ऐड न्यू अकाउंट पे आपको क्लिक करना है और जो भी आपने पहले बैंक ऐड किया होगा वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। लेकिन अगर आप कोई दूसरा भी बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो वो ऐड न्यू अकाउंट पे क्लिक करके यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो भी आपका नाम होगा नाम लिख देंगे, बैंक अकाउंट और जो भी बैंक होगा वो आप यहाँ पे डाल देंगे। तो आपको ये सब दोस्तों फिल कर लेना है। फिल करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका नाम, अकाउंट नंबर, IFSC code भी आपको यहाँ पे सही सही डालना है। सब कुछ आपको सही सही फिल कर देना है। फिल करने के बाद इसको कंफर्म कर देना है और ये आपका जो है वो सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऐड कर देना है। तो ऐसे आपका ऐड हो जाएगा। ये मेरा कुछ गलत हो चुका है तो मैं दूसरा बैंक ऐड कर लेता हूँ। तो दोस्तों जो है कि मेरा बैंक ऐड हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे साइड में तो यहाँ पे जितने भी आप बैंक ऐड किए होंगे वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो जैसे मैं यूको बैंक में ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा आपको।
तो यूको वाले पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो भी उसका अकाउंट नंबर हो जाएगा वो आ जाएगा। अब आपको कितना अमाउंट करना है वो डाल के आपको कंफर्म कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंफर्म करेंगे तो ये आपका तुरंत ही सक्सेसफुल हो जाएगा, आपको इसमें कुछ टाइम भी नहीं लगता है। अब इसको आप कैसे चेक करेंगे, यहाँ पे सेटलमेंट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे, ऊपर आपको डेट डालना होता है, तो आज 18 है, 18 कर देते हैं और आज ही के दिन तो आपको सर्च करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने 4200 रुपये ट्रांसफ़र किया था, जिसमें हमको 10 रुपये चार्ज भी लगा है और ये हमारा जो है स्टेटस है जो सक्सेसफुल ट्रांसफ़र हो चुका है। तो ऐसे आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब आप अपना बैंक में जाके देख सकते हैं कि पैसा आया है या नहीं। तो ऐसे ही आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक से साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।